चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो हमारा सेशन है वो है canva और freelancing का इंट्रोडक्शन, ठीक है। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया, मैं आप लोगों को freelancing के चार प्लेटफॉर्म चार प्लेटफॉर्म बताऊंगी जिसके थ्रू आप लोग freelancing कर सकते हैं, आप लोग घर बैठे अर्निंग कर सकते हैं। और उन चार प्लेटफॉर्म्स के नेम है canva, Fiverr, freelancers और अपवर्क, ठीक है। इन चारों प्लेटफॉर्म का प्रॉपर मैं आप लोगों को इंट्रोडक्शन दूंगी कि इनके थ्रू आप लोगों ने अर्निंग कैसे करनी है और इनके थ्रू काम कैसे किया जाता है। मेरी वॉइस आप सब लोगों को क्लियर है? मैसेज करें जरा मुझे। मैंने आप लोगों को बोला था कि मुझे आप लोगों के नाम शो हो रहे हैं कि जो ये हरकतें कर रहे हैं, तो मैंने आपको रिमूव कर दिया है। अब मुझे आपको वार्निंग देने की जरूरत नहीं है। आप लोगों को स्क्रीन क्लियर नजर आ रही है? नहीं, रिमूव कर देना ज्यादा बेटर है। अच्छा चले ठीक है, मैं आप लोगों को अब इंट्रोडक्शन देती हूँ। कुछ नहीं, कुछ न, आ, जो नॉन इंटरेस्टेड पीपल थे उनको निकाल दिया मैंने, उनको शायद शौक नहीं था क्लास में रहने का। चले, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बताऊंगी कि freelancing क्या होती है। freelancing बेसिकली आप लोगों ने ऑनलाइन वर्किंग करने को freelancing कहा जाता है। आप लोग घर बैठे बिना कोई बाहर के चक्कर लगाए, बिना कोई आ, किसी ऑफिस में जाए, बिना किसी के रेफरेंस के थ्रू आप लोग ऑनलाइन वर्किंग कर सकते हैं और उस वर्किंग को कहते हैं freelancing. और freelancing का मतलब क्या है कि आप लोग कोई भी स्किल सीखें, जो भी स्किल आप लोगों के अंदर है फॉर एग्जाम्पल आप लोगों को खाना बनाना आता है, आप लोगों को सिलाई कढ़ाई आती है, आप लोगों को इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं, आप लोगों को मशीनरी ठीक करनी आती है, आप लोगों को कोई भी काम मतलब कोई भी स्किल उसको आप ऑनलाइन बेचेंगे तो वो आपकी freelancing कहलाएगी, ठीक है? अब मैं एक लड़की के लिए बोलूं कि अगर उसको खाना बनाना आता है या उसको सिलाई करनी आती है तो वो अगर अपनी सिलाई करने के काम को और अपने खाना पकाने की जो टेक्निक है उसको ऑनलाइन सेल करेगी तो वो उसकी freelancing कहलाएगी। ऑनलाइन अगर आप अपनी किसी भी स्किल को बेचते हैं, अपनी किसी भी स्किल को यूज करते हैं, सेल करते हैं, तो उसको freelancing कहा जाता है। बेसिकली freelancing का यही मतलब है। बट कुछ लोगों को मिसकॉन्सेप्शंस हैं कि Fiverr को freelancing कहते हैं। Fiverr freelancing का सिर्फ एक प्लेटफॉर्म है। आप लोगों में से कितने लोगों ने Fiverr का नाम सुना है? जरा हैंड रेस करें, मैसेज मत करिए, वॉइस में मत बोलिएगा, जस्ट आप लोगों ने अपने हैंड रेस करने हैं। वेरी गुड, काफी लोगों को Fiverr का आइडिया है, ठीक है। और freelancing का किसको आइडिया है, कितने लोगों को आइडिया है, जरा वो भी हैंड रेस करें। गुड, अच्छा मैं अब लोग of C S S, C S S और सी एस, अच्छा आप लोगों की इंट्रोडक्शन वगैरह मैं बाद में लूंगी। अच्छा जिनको नहीं है उनको मैं क्लियर कर रही हूँ कि आप लोगों के पास अगर कोई भी स्किल है, मतलब आप लोगों के अंदर बिल्ट इन कोई ना कोई तो स्किल होगी ना, आप उस स्किल को ऑनलाइन सेल करेंगे किसी भी प्लेटफॉर्म पर। फेसबुक यूज करते हैं फेसबुक पर करें, Instagram यूज करते हैं Instagram पर करें, व्हाट्सएप, टिकटॉक, ट्विटर, याहू, जो भी है, आपका जीमेल के थ्रू भी मार्केटिंग होती है, ईच एंड एवरी प्लेटफॉर्म, हर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के थ्रू आप लोग अपनी सर्विसेज दे सकते हैं। सोशल मीडिया ने बहुत ज्यादा तरक्की कर ली है, आप घर बैठे कोई भी काम सीखें, आप उसको ऑनलाइन सेल करें, अपना नाम बनाएं कि भाई हम लोग ये सर्विसेज देते हैं। आप ऑनलाइन जाकर कहीं पर भी किसी भी प्लेटफॉर्म को यूज करते हुए, मैं सिर्फ Fiverr की बात नहीं कर रही, मैंने आपके सामने अभी चार पांच प्लेटफॉर्म का जिक्र किया है, Facebook, Instagram, Twitter, Yahoo, WhatsApp और टिकटॉक, ठीक है। ये छह प्लेटफॉर्म का मैंने नाम लिया है कि आप लोग इन प्लेटफॉर्म के जरिए आप कहीं पर भी अपनी सर्विसेज को सेल कर सकते हैं।
आप लोग अपने क्वेश्चन अभी लिख के रखें, मैं एंड पर आप लोगों के क्वेश्चंस को आंसर करूँगी, ठीक है? तो अपनी स्किल को ऑनलाइन सेल करने को कहा जाता है freelancing. अब freelancing के प्लेटफॉर्म ये छह तो मैं बता चुकी हूँ कि आप लोग यहाँ पर अपनी सर्विसेज दे सकते हैं। अब उसके अलावा जो मेजर प्लेटफॉर्म, जाने माने प्लेटफॉर्म है जिनके थ्रू आप, यानी जेन्युइन प्लेटफॉर्म है जिनके थ्रू कोई फ्रॉड नहीं होता, कोई आप लोगों को इन्वेस्टमेंट नहीं करनी पड़ती, वो प्लेटफॉर्म क्या है, उनके नाम है Fiverr, नेक्स्ट है अपवर्क, नेक्स्ट है फ्रीलांसर्स। ये तीन बहुत बड़े प्लेटफॉर्म्स हैं जिनके थ्रू freelancing बहुत ज्यादा की जाती है, ठीक है, बहुत ज्यादा, मतलब ये सिर्फ freelancing नहीं है, ये जस्ट उसके प्लेटफॉर्म है। आप लोग एक freelancing एक बहुत बड़ा दरिया है। आप लोग ये जो Fiverr, अपवर्क और फ्रीलांसर्स हैं, ये उसका सिर्फ एक कतरा है। आप लोग इसके ऊपर रिलायबल मत रहे कि Fiverr, अपवर्क या फ्रीलांसर्स डॉट कॉम ही freelancing है। freelancing आप कहीं से भी किसी भी प्लेटफॉर्म से कर सकते हैं, बट अगर आप इन तीनों को यूज करें तो यहाँ पर आप लोगों के साथ कोई फ्रॉड नहीं होगा, आप लोगों के साथ कोई धोखेबाजी नहीं होगी। तो ये तीन एक प्लेटफॉर्म है freelancing के, ठीक है। अब आप लोग जरा मुझे बताएँ किस किस को समझ आ गई है, मैसेज में मुझे बताएँ आप लोगों को समझ आ गई है freelancing क्या होती है। जस्ट freelancing क्या होती है, freelancing के क्या मायने है, जस्ट आप लोगों को समझ आ गई, मैसेज करें। अब पहली बात तो ये कि आप लोगों के जो डाउट्स हैं, जो कि मैंने पहले ही अपनी पोस्ट के अंदर बोला था कि आप लोगों को freelancing के लिए बहुत डराया जाता है कि आप लोगों को इंग्लिश नहीं आती तो आप freelancing नहीं कर सकते। प्लीज अपने माइक और कैमरास को म्यूट रखें। मैंने अपनी पोस्ट में जो मैंने आप लोगों से पोस्ट शेयर की थी उसमें मैंने कहा था जी online earning is freelancing. Mic अपने अनम्यूट मत करें, रिकॉर्डिंग चल रही है। मैंने अपनी पोस्ट में आप लोगों को बताया था कि मैं आप लोगों के freelancing के डाउट्स भी क्लियर करूँगी और वो डाउट्स मैं अभी क्लियर करने जा रही हूँ। सबसे पहली बात तो ये कि आप लोगों को कहा जाता है कि अगर आप लोगों को इंग्लिश नहीं आती, आप लोगों को अच्छी इंग्लिश नहीं आती, आपकी ग्रामर नहीं अच्छी, आप इंग्लिश में बात नहीं कर सकते तो आप freelancing नहीं कर सकते।
ये बात बिल्कुल गलत है कि अगर आप लोगों को इंग्लिश नहीं आती तो आप लोग नहीं कर सकते। अब इतने ज्यादा जुबानें हैं दुनिया की और कितने लोग यहाँ से पाकिस्तान की अगर बात करें, जिन हम लोगों को तो उर्दू बोलनी आती है, ठीक है, हम लोगों को उर्दू बोलनी आती है और बाहर के मुल्कों में कितने लोग जाते हैं काम करने के लिए, तो क्या उन लोगों को वो लोग निकाल देते हैं? जरा मुझे जवाब दें इस बात का मैसेज पे। हमारे कितने पाकिस्तानी लोग बाहर के मुल्क जाते हैं काम ढूंढने के लिए, तो क्या वो उन लोगों को निकाल देते हैं कि उनको जुबान नहीं आती? नहीं, वो लोग वहां जाते हैं, वो उनकी बात को समझते हैं और वहां पर काम भी करते हैं। और अब तो ये भी, अब जो freelancing है उसमें तो आप लोगों ने सामने वाले बंदे को देखना भी नहीं है, उससे मिलना भी नहीं है, वो आपके सामने भी नहीं बैठा हुआ, आपने तो जस्ट उससे ऑनलाइन बात करनी है। अब ऑनलाइन बात करने के लिए मैं आपको शॉर्टकट बता देती हूँ कि अगर आपको इंग्लिश नहीं आती है, अब जो हमारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, जो हमारा सॉफ्टवेयर है, जो हमारी टेक्नोलॉजी है, उसने इतनी तरक्की कर ली है कि आप किसी भी जुबान को लिखें, यानी जो आपकी अपनी पर्सनल जुबान है, फॉर एग्जांपल हम सारे उर्दू में बात करते हैं, तो अगर हम लोग, हमारी जो नेशनल लैंग्वेज है सबकी उर्दू ही है, तो अगर हम उर्दू में बात करते हैं तो हम उर्दू को किसी भी जुबान में ट्रांसलेट कर सकते हैं या नहीं? कितने फ्री सॉफ्टवेयर हैं, कितने ज्यादा वेबसाइट्स हैं जो कि आपको ट्रांसलेट करके देती हैं, कितनी ऐप्स हैं जो आपको आपकी किसी भी लैंग्वेज को किसी भी लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर देती हैं। जिनको वॉइस नहीं आ रही, जरा ग्रुप में मैं मैसेज कर सकती हूँ। काफी लोगों की अभी वॉइस कनेक्ट ही नहीं हुई है, लास्ट में पूछिएगा। अभी जस्ट मैं आप लोगों के डाउट्स वगैरह क्लियर कर दूं कि आप लोग freelancing की तरफ आ रहे हैं तो आप लोगों के डाउट्स क्लियर होने चाहिए। अपने क्वेश्चन अभी कंट्रोल कर लें, लिख लें, किसी कॉपी पेंसिल पर लिख लें या अपने मोबाइल में, बल्कि मैं कॉपी पेंसिल के से तो आपको दूर कर देना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि आप लोग जो भी लिखें अपने लैपटॉप या अपने मोबाइल पर ही लिखें, ताकि आप लोगों को ऑनलाइन रहने की आदत पड़े। ऑनलाइन रहना, आप लोगों के मोबाइल को यूज करना, आप लोगों के लैपटॉप को यूज करना, टाइपिंग करना फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों के लिए बहुत जरूरी है। पहला डाउट ये था, मुझे स्टूडेंट्स ने कंप्लेन, कंप्लेन तो नहीं कह सकते इसको, इसको ये कहा जा सकता है कि एक क्वेश्चन था, एक डर था कि आप लोगों को इंग्लिश नहीं आती है तो आप freelancing नहीं कर सकते। अब ये जो सॉफ्टवेयर है इनके बारे में तो सबको पता ही होगा। सबसे बड़ा सॉफ्टवेयर तो गूगल ट्रांसलेटर है भाई, गूगल ट्रांसलेटर ये हर किसी के मोबाइल में पाया जाता है।
इंग्लिश टू उर्दू, मैं इसको उर्दू टू इंग्लिश कर देती हूँ। पहले तो मैं इंग्लिश में लिखती हूँ। ये मैंने उर्दू लिखी, ये मैंने यहाँ पर उर्दू लिखी और ये इसने खुद ही ट्रांसलेट करके मुझे इंग्लिश में दे दिया, ठीक है। यहाँ पर देखें, या ये सिर्फ इन्होंने हमें जस्ट ट्रांसलेट करके नहीं दिया, ट्रांसलेट करने के बाद ये हमें बोल के भी बताते हैं।
I am a girl.
सुन, आप लोगों ने सुना?
I am a girl. मैं एक लड़की हूँ।
अब तो इतने सॉफ्टवेयर आ गए हैं कि आप लोगों को किसी भी जुबान में बात करने में कोई मसला नहीं है। इंग्लिश छोड़े, आप लोग किसी फ्रेंच में भी बोल सकते हैं, आप लोग अरबी में भी बोल सकते हैं। तो इतने सॉफ्टवेयर आ गए हैं, आपका क्लाइंट कहीं से भी उठ के आ जाए, आप लोगों को कोई मसला नहीं होगा। अगर इंग्लिश आपका मसला तो फिर कोई मसला नहीं है, पहला आपका मसला क्लियर, ठीक है। दूसरी बात यह कि आप लोगों के पास लैपटॉप नहीं है या कंप्यूटर नहीं है, ठीक है, दूसरा बड़ा मसला जो कि अब मैं सॉल्व करने जा रही हूँ। तो जो हम लोग ट्रेनिंग करवा रहे हैं, खासकर मैं जो ट्रेनिंग करवा रही हूँ वो वो करवा रही हूँ canva की। canva वो वाहिद सॉफ्टवेयर है जिससे आप लाखों नहीं करोड़ों टेम्पलेट्स आसानी से अपने मोबाइल से बना सकते हैं, बिना कोई पैसे खर्चे, बिना कुछ किए, यानी कोई लैपटॉप की जरूरत नहीं, कोई कंप्यूटर की जरूरत नहीं, ठीक है। ये आप अपने मोबाइल पे इसकी ऐप इंस्टॉल करें, आप इसको सीखें प्रॉपर, इसकी पूरी प्रॉपर ट्रेनिंग लें और आप इसको अपने मोबाइल से डेली डेली जितने मर्जी आप टेम्पलेट बनाएं, कोई लिमिट नहीं है। आप लोगों को बस तरीका आना चाहिए, एक स्किल आनी चाहिए। canva का भी मैं इंट्रोडक्शन दूंगी, बट पहले मैं जस्ट आप लोगों के डाउट्स क्लियर कर दूं। ये एक canva एक बहुत बड़ी स्किल है जो कि आप लोग अपने मोबाइल के थ्रू इसको यूज करके बहुत से पैसे कमा सकते हैं। खुबैब, अगर आपने अब ये हरकत करनी है तो मैं आपको भी निकाल देती हूँ। मुझे आप लोगों के नाम शो हो रहे हैं जो ये हरकतें कर रहे हैं। आप लोगों ने क्लास में नहीं रहना तो आप लोग जा सकते हैं, मुझे कोई इशू नहीं है। अच्छा, दूसरा आप लोगों का मसला ये था कि हमारे पास लैपटॉप या कंप्यूटर नहीं है, ठीक है। ये मसला हल हो गया कि आप लोग मोबाइल को यूज करके canva भी यूज कर सकते हैं और freelancing के जो अकाउंट है, फेसबुक, Instagram, व्हाट्सएप और टिकटॉक आप लोग मोबाइल से देखते हैं ना? जरा मुझे मेरी बात का जवाब दें मैसेज पर। जो फेसबुक, Instagram, टिकटॉक है वो आप लोग अपने मोबाइल से यूज करते हैं ना?
तो जैसे कि मैंने अभी आप लोगों को बताया कि ये भी आप लोगों के मार्केटिंग के, आप लोगों के freelancing के प्लेटफॉर्म्स हैं, ये तो चल ही रहे हैं। इसके अलावा Fiverr, अपवर्क और फ्रीलांसर्स भी आपके मोबाइल पर इजीली डाउनलोड हो जाती हैं इनकी ऐप, और इजीली आप इनसे अपने क्लाइंट से बात भी कर सकते हैं। तीनों ऐप्स आप लोग अगर गूगल प्ले स्टोर पर जाएंगे तो फ्रीलांसर्स लिखेंगे, फ्रीलांसर्स डॉट कॉम, तो आप लोगों को उसकी वेबसाइट वो ऐप भी मिल जाएगी। अपवर्क लिखेंगे, अपवर्क की ऐप भी मिल जाएगी। Fiverr लिखेंगे, Fiverr की ऐप भी मिल जाएगी। और मेरा नहीं ख्याल कि आप लोगों को कोई मुश्किल पेश आएगी, ठीक है। इसमें आप लोगों को मोबाइल से यूज करने का भी तरीका मैं बता दूंगी कि कैसे करना है। तो दूसरा मसला भी हल हो गया। अभी तो यही दो बड़े मसले थे। अब अब मैं जा रही हूँ थोड़ा हमारी क्लास की तरफ, ठीक है। सबसे पहले हमारा मकसद है कि मैंने आप लोगों को बताया कि अगर आपके पास कोई स्किल है, जो आपके पास बिल्ट इन स्किल है, आप उसको ऑनलाइन सेल कर सकते हैं। तो जब कुछ सेल करना है उससे पहले हम लोगों को कोई स्किल तो आनी चाहिए ना। तो वो स्किल क्या है? वो स्किल हमारे पास canva है, ठीक है। canva क्या है? canva ग्राफिक डिजाइनिंग का एक टूल है। ग्राफिक डिजाइनिंग के बारे में आप लोगों को आइडिया है? जरा मैसेज करें। पहला मसला लैंग्वेज का था कि इंग्लिश की जुबान हम कैसे, हम लोग इंग्लिश नहीं बोल सकते, हमारे पास डिग्रियां नहीं है। तो ग्राफिक डिजाइनिंग का कोई आइडिया नहीं आप लोगों को कि क्या है? मैं बताती हूँ। ग्राफिक डिजाइनिंग वो है कि जिसके अंदर आप लोग अपनी पोस्ट बनाते हैं, एडवर्टाइजमेंट बनाते हैं। वेरी गुड, canva भी सीखें। ग्राफिक डिजाइनिंग बेसिकली एक स्किल है, ठीक है, जिसमें आप लोग अपने कलर्स को, अपने फॉन्ट को, मतलब अपने टेक्स्ट को, अपनी आ, कोई भी सोच को अपनी एक विजुअल का व्यू देते हैं। मतलब एक देखने के लायक आप एक पोस्ट बनाते हैं जो कि आपका मैसेज कन्वे कर रही होती है, ठीक है। ग्राफिक डिजाइनिंग में आप लोगों ने बड़े बड़े पोस्टर्स देखे होंगे, इंशाल्लाह आप लोगों ने बड़े बड़े पोस्टर्स देखे होंगे, बैनर्स देखे होंगे। आप आप जब किसी वेबसाइट को ओपन करते हैं तो आप देखते हैं उनके लोगो लगे हुए हैं। कोई भी वेबसाइट, Fiverr का लोगो है, अपवर्क का लोगो है, लोगो है, फ्रीलांसर का लोगो है, गूगल का अपना भी लोगो है। तो ये सब काम ग्राफिक डिजाइनर करते हैं, ठीक है। आपने कोई एडवर्टाइजमेंट पढ़ी कि भाई इश्तेहार लगे हुए हैं, उर्दू जुबान में अगर मैं बोलूं तो इश्तेहार लगे हुए हैं, जगह जगह पे फ्लैक्स लगे हुए हैं, तो वो सब किसका काम है?
वो सब काम ग्राफिक डिजाइनर्स का है, ठीक है? ग्राफिक डिजाइनर्स ये काम करते हैं। आगे चल के जब हम लोग अपनी स्किल पर काम करेंगे, स्किल को सीखेंगे, तो हमें पता लग जाएगा कि भाई ग्राफिक डिजाइनिंग होती क्या है, हम लोगों ने करना क्या है। अभी मैं आप लोगों को canva का इंट्रोडक्शन दे रही हूँ और ग्राफिक डिजाइनिंग का इंट्रोडक्शन दे रही हूँ। ग्राफिक डिजाइनिंग बेसिकली आप लोगों ने कोई भी एडवर्टाइजमेंट बनानी है, लोगो बनाना है, बैनर बनाना है, फ्लेयर बनाना है, ब्रोशर बनाना है, किसी भी तरह का टेम्पलेट बनाना है जो जो कि विजुअल हो, ठीक है, जो कि विजुअल हो, जो देख सके आप लोग, तो उसको कहते हैं ग्राफिक डिजाइनिंग, ठीक है। अब हम लोग जब जब तक हम लोग हम लोग प्रैक्टिकल नहीं करेंगे हम लोगों को कुछ समझ नहीं आएगा। ऐसे मैं बोलती रहूँगी, आप लोगों को क्या आइडिया, भाई टीचर क्या कह रही है, ए, पता नहीं कौन सी चीज है, जिनको बिल्कुल आइडिया नहीं है ग्राफिक डिजाइनिंग का, मैं उनके लिए ये बात बोल रही हूँ। मेरे ख्याल से आप सब लोगों को पता होगा, पर जिनको नहीं आइडिया उनको थोड़ा बहुत गाइडेंस देने के लिए कि ग्राफिक डिजाइनिंग क्या होती है, मुझे ये बोलना पड़ रहा है, ठीक है। अभी सिर्फ बोलने से आप लोगों को पता नहीं लगेगा, अब आप लोगों को प्रैक्टिकल भी करना पड़ेगा। और प्रैक्टिकल कहाँ करेंगे? canva पर। ये canva की वेबसाइट है, आप लोगों ने जस्ट गूगल पर जाकर लिखना है canva, ठीक है। canva पर लिखेंगे, ये सबसे पहली वेबसाइट है, इसके ऊपर क्लिक करें। इस वेबसाइट के ऊपर क्लिक करने के बाद आपने इसको साइन अप फॉर फ्री करना है। देखिए यहाँ पर मेरा गूगल अटैच था, मतलब मेरा जीमेल यानी क्रोम से अटैच था, तो उन्होंने कहा है साइन इन विद गूगल, तो ये ऑटोमेटिकली गूगल से मेरा canva अटैच हो गया है, ठीक है। ये वेबसाइट के थ्रू है, मोबाइल के थ्रू अगर आपको ना समझ आई तो वो भी मैं आपको समझा दूँगी, आप लोग मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं। जस्ट ये देखें, आपने इसको गूगल से अटैच करना है। इसमें आपके पास कोई लाख, एक लाख, एक टेम्पलेट के ऊपर कोई एक लाख आपके पास ऑप्शंस आ जाएँगे जिनको आप यूज कर सकते हैं, वो भी फ्री में, ठीक है। इसमें पेड भी चीजें हैं, इसमें पेड चीजें भी हैं, बट इसके अंदर फ्री के ही इतने टेम्पलेट हैं, फ्री के ही इतने ऑप्शंस हैं कि आप लोगों को पेड खरीदने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। मैंने आप लोगों से कहा है क्वेश्चनिंग आप लोग एंड पर कर सकते हैं, अपने क्वेश्चंस लिखने। अच्छा, अब ये देखें, जैसे कि मैंने आप लोगों को बोला कि ग्राफिक डिजाइनिंग में आप डिफरेंट सर्विसेज देते हैं। अब वो सर्विसेज क्या है, canva को यूज करते हुए हम ग्राफिक डिजाइनिंग की कौन कौन सी सर्विसेज दे सकते हैं। अब ये देखें जरा, हम डिजाइन स्पॉटलाइट में जाएँ तो यहाँ पर देखिए उन्होंने कहा है स्टार्ट क्रिएटिंग। आप लोगो बना सकते हैं, लोगो मेकर, आप लोगो बना सकते हैं, फ्लेयर मेकर, फ्लेयर्स बना सकते हैं, बैनर बना सकते हैं, पोस्टर बना सकते हैं, इवन के रिज्यूमे भी आप यहाँ पर बना सकते हैं।
Resume, invitation card, invitation card, शादियों के जो कार्ड होते हैं, जो बिजनेस कार्ड होते हैं, वो सब कार्ड्स भी आप लोग canva को यूज करके बहुत आसानी से बना सकते हैं। बिजनेस कार्ड मेकर, जैसे कि मैंने अभी अभी बोला बिजनेस कार्ड, आप लोग अक्सर खासकर खवातीन जब कपड़े शपड़े लेने जाती हैं मार्केट में या कहीं पर भी जाती हैं, किसी ब्रांड की शॉप पर जाती हैं, वो लोग अपना कार्ड देते हैं। आदमियों को तो बिजनेस कार्ड का पता होगा आई एम श्योर, बट जो गर्ल्स हैं, बल्कि आदमियों को भी मैं कोई एग्जांपल दे देती हूँ, आप लोग किसी यानी रिपेयरिंग की शॉप में जाते हैं तो वो कंपनी वाले आप लोगों को अपना एक छोटा सा कार्ड दे देते हैं जिन पे उनका नंबर लिखा होता है और उनका नाम लिखा होता है बड़ा सारा, बट वो छोटा सा एक कार्ड होता है, उसको बिजनेस कार्ड कहा जाता है। वो भी आप लोग अपना canva में आसानी से बना सकते हैं। ये, अ, इस वीडियो की रिकॉर्डिंग हो रही है और वो आप लोगों को मिल जाएगी साथ ही इंशाल्लाह। अच्छा, मीटिंग हमारी एंड होने वाली है। आप लोगों ने जिस लिंक से ज्वाइन किया है इस मीटिंग को, उस लिंक से दोबारा ज्वाइन करें। मैं आप लोगों का वेट कर रही हूँ, ठीक है। मीटिंग, अ, दोबारा से ज्वाइन करें सेम लिंक से, मैं आप लोगों का वेट कर रही हूँ। जिस लिंक से आप लोग आए थे ग्रुप वाले, FOUR DAYS FOUR PLATFORM वाले ग्रुप से जो लिंक मैंने भेजा था, सेम वही लिंक पर क्लिक करें और ज्वाइन करें, ठीक है। मैं वेट कर रही हूँ, दोबारा आए। मीटिंग स्टार्ट करने लगे। अब आप लोग अपना माइक अनम्यूट मत करिएगा, जिन्होंने कुछ कहना है वो मैसेज पर कह सकते हैं और अपने क्वेश्चंस सेशन के एंड तक के लिए रखिएगा। अच्छा, मैं आप लोगों को बता रही थी, मैंने आप लोगों को canva को लॉगिन करना सिखाया और मैं canva के बारे में आप लोगों को बता रही थी ये ग्राफिक डिजाइनिंग का टूल है और इसमें हम लोग क्या-क्या सर्विसेज दे सकते हैं। मैं आप लोगों को अभी सर्विसेज का बता रही थी कि देखें यहाँ पर हम लोग logo, flyer, banner, poster, resume, invitation card. Imran Ali आपको भी रिमूव कर दूं, ठीक है, मैंने इमरान अली को भी रिमूव कर दिया है। अच्छा, स्क्रीन और वॉइस क्लियर है आप लोगों को? मैसेज करिएगा। अच्छा, मैं बता रही थी कि canva में हम लोग कौन-कौन सी सर्विसेज सीख सकते हैं, ठीक है? कौन कौन सी स्किल्स canva हमें प्रोवाइड कर रहा है फ्री ऑफ कॉस्ट canva का टूल हमें फ्री ऑफ कॉस्ट क्या क्या सिखा रहा है? canva से हम लोग लोगो बना सकते हैं फ्लेयर बना सकते हैं banner poster resume invitation card business card video intro maker आप लोग किसी की वीडियो बना रहे हैं वीडियो एडिटिंग भी canva में बहुत अच्छे तरीके से हो जाती है। अगर आप मीमी मेकर हैं, अगर आप सोशल मीडिया बहुत यूज करते हैं और आपको मीमीज बनाना बहुत अच्छा लगता है तो वो भी canva में आसानी से बन जाती है। Collage graphs presentation white board white board presentation PDF editor graphs website website के वायर फ्रेम वेबसाइट के UI UX designing each and everything letter head planners resume business card again वही पोस्ट आप किसी भी तरह की पोस्ट बना सकते हैं सोशल मीडिया के लिए फेसबुक Instagram ट्विटर यूट्यूब किसी तरह के भी यानी पोस्ट बना सकते हैं एडवर्टाइजमेंट बना सकते हैं स्टोरीज बना सकते हैं Instagram की फेसबुक की Instagram की पोस्ट बना सकते हैं Instagram की स्टोरीज बना सकते हैं फेसबुक की स्टोरीज और एडवर्टाइजमेंट्स बना सकते हैं। फेसबुक और Instagram एक्चुअली एडवर्टाइजमेंट के लिए बेस्ट प्लेटफॉर्म है। आपने कोई भी काम करना है, आप उसको प्रॉपरली फेसबुक पर और Instagram पर एडवर्टाइज करें, वहां पर ग्रुप्स बने हुए हैं तो आप लोग उसको एडवर्टाइज करें तो इंशाल्लाह आप लोगों को वहां से बहुत अच्छी ग्रोथ मिलती है आपके बिजनेस को। तो वो भी इंशाल्लाह आगे चल के सीखेंगे। ट्विटर की पोस्ट बना सकते हैं ट्विटर के अबाउट यानी कोई भी आपने उस पर एडवर्टाइजमेंट बनानी है वो भी बना सकते हैं यूट्यूब की। यूट्यूब की वीडियो एडिटिंग यूट्यूब के थंबनेल्स यूट्यूब के शॉर्ट्स आप लोग यहाँ पर कुछ भी बना सकते हैं canva में। Video ads video editors photo books photo editor brochures flyers logo same वही मेन्यू कार्ड के डिजाइन जो कि रेस्टोरेंट्स वगैरह में मेन्यू के कार्ड आपको दिए जाते हैं वो भी आप यहाँ पर इजीली बना सकते हैं। मैंने जैसे कि बताया पोस्टर्स आप लोग यहाँ पर बना सकते हैं स्टिकर्स बना सकते हैं यार्ड साइंस कार्ड्स लेबल्स बल्कि इससे भी कई ज्यादा शर्ट्स के design post cards mugs labels invitation और कैलेंडर्स भी आप लोग यहाँ पर आसानी से बना सकते हैं, ठीक है? ये सारी सर्विसेज canva आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहा है, ठीक है? ये जो canva का टूल है, ये आप लोग यहाँ से फ्री ऑफ कॉस्ट सब कुछ यूज करके बना सकते हैं। अब फॉर एग्जांपल देखें, मैं यहाँ पर सर्च में लिखती हूँ कि अगर मैंने लोगो बनाना है, मैं यहाँ पर लिखूंगी लोगो डिजाइन जस्ट मैं लोगो लिखूंगी, मेरे पास लोगो के बेतहाशा टेम्पलेट्स आ जाएंगे। ये ऊपर देखें, हमें कुछ कुछ वो सजेस्ट भी कर रहा है, जैसे कि अगर हॉस्पिटल से रिलेटेड लोगो चाहिए डॉक्टर से रिलेटेड चाहिए church event gaming badge art design fashion brand computer food drink education sports इतनी ज्यादा यहाँ पर फील्ड है। और देखें कितने टेम्पलेट हैं।
पाँच लाख के करीब, ठीक है? ऑलमोस्ट फाइव लाख के करीब हमारा fifty eight thousand sorry fifty eight thousand seven hundred and thirty nine template हमारे पास लोगों के यहाँ पर canva में मौजूद हैं, ठीक है? आप यहाँ पर अगर एजुकेशन से मतलब फॉर एग्जांपल आप लोग टीचर हैं, मैं टीचर हूँ, मैं यहाँ पर टीचिंग से रिलेटेड लोगो चाहिए, टीचिंग लोगो, मैं यहाँ पर टीचिंग लोगो लिखूंगी, तो यहाँ पर देखें मुझे एजुकेशन से रिलेटेड या टीचिंग से रिलेटेड लोगो मिल जाएंगे। ये देखें, ये टीचिंग से रिलेटेड है, ये देखें, ये देखें स्कूल बना हुआ है, टीचिंग से रिलेटेड मुझे लोगोज मिल जाएंगे। इधर और भी टेम्पलेट्स आ गए हैं साथ में। जस्ट अब मैं दोबारा यहाँ पर लोगो लिख रही हूँ ताकि आप लोगों को एक लोगो का दोबारा से ओवरव्यू दे दूँ। अब ये देखें, लोगों की भी आगे से टाइप्स होती हैं। जब हम लोग प्रॉपर ट्रेनिंग करेंगे ग्राफिक डिजाइनिंग की, जब आप लोग प्रॉपर सेशन लेंगे तो मैं इंशाल्लाह आप लोगों को वहां पर ये भी बताऊंगी कि लोगों की टाइप्स क्या होती हैं, आप लोगों भी किस किस तरह के बना सकते हैं canva में। लोगों की एक टाइप नहीं होती, लोगों की भी कई टाइप्स होती हैं और वो सारी टाइप्स आप लोग यहाँ पर आसानी से देखें, हर वैरायटी का आप लोग लोगो बना सकते हैं, हर वैरायटी का, चाहे वो मोनोग्राम है, चाहे वो थ्री डी डिजाइन है, चाहे वो एनिमेशन है, चाहे वो कोई कार्टून करेक्टर है। स्क्रीन शो नहीं हो रही आप लोगों को? मैसेज करिएगा। मेरी स्क्रीन और वॉइस आ रही है? चलें ठीक है, एक को ठीक है मतलब सबको ठीक होनी चाहिए, बाकी फिर आप लोगों का मसला होगा। अगर मेरी तरफ से मसला होता ना तो एक को भी ठीक ना लगती। अच्छा, मैं आप लोगों को बता रही थी यहाँ पर लोगों के कितने सारे टेम्पलेट्स हैं। आप लोग यहाँ पर कोई भी टेम्पलेट उठाएं, उसको उसके ऊपर क्लिक करें, कस्टमाइज दिस टेम्पलेट करें और उसको एडिट करना शुरू कर दें, ठीक है। एडिटिंग तो एक लेक्चर में नहीं सिखाई जा सकती, उसके लिए प्रॉपर ट्रेनिंग की जरूरत है। जस्ट आप लोगों ने इनको एडिट करना है, अपना नाम लिखना है और लोगों के लिए मैं आ, आप लोगों को इंशाल्लाह आगे भी बहुत कुछ बताऊंगी। उसके अलावा अब यहाँ पर रिज्यूमे, आप लोगों को अगर सीवी नहीं बनानी आती, आप लोग canva में लिखें, आप canva में यहाँ पर लिखें रिज्यूमे। अगर आप लोगों को सीवी नहीं बनानी आती तो यहाँ canva में रिज्यूमे लिखें या सीवी लिखें और सर्च करें। यहाँ पर बनने उसको एनिमेशन वाला टेम्पलेट कहते हैं।
यहाँ पर बने बनाए टेम्पलेट्स मौजूद हैं रिज्यूमे के और सीवी के। आप लोग किसी भी टेम्पलेट के ऊपर क्लिक करें, उसमें अपनी इंफॉर्मेशन अपडेट करें और आपका रिज्यूमे तैयार। canva एक बहुत आसान भी है, थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड है, बट आप लोगों को इजीली समझ आ जाएगी। और canva के थ्रू आप लोग अपनी freelancing के ऊपर बहुत ज्यादा सर्विसेज दे सकते हैं। अब ये जो मैंने आप लोगों को बताया कि canva में ये सारी चीजें बन सकती हैं, चलें ये सारी चीजें तो आप लोगों को आ जाएंगी। ये सारी क्या है? ये सारी स्किल्स हैं, ये सारी सर्विसेज हैं। जैसे कि मैंने आप लोगों को बोला ना कि आप लोगों ने ऑनलाइन सर्विसेज अपनी जो स्किल्स हैं उनको बेचने को freelancing कहा जाता है। तो मैं आप लोगों को ये जो स्किल्स हैं, ये सारी हमारी स्किल्स हैं, ठीक है, ये सारी हमारी स्किल्स हैं। हम लोगो बना सकते हैं, हम लोग फ्लेयर्स बना सकते हैं, हम बैनर्स बना सकते हैं, हम पोस्टर बना सकते हैं, हम रिज्यूमे बना सकते हैं। तो अगर आप ये देखें Fiverr पर आप लोग जाएं, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया ये freelancing का एक प्लेटफॉर्म है, यहाँ पर आप लोग जाएं, ये देखें मैंने रिज्यूमे लिखा है, मैं रिज्यूमे लिखती हूँ। मैंने आप लोगों को बताया कि हम लोग canva में आसानी से रिज्यूमे बना सकते हैं। अब यहाँ पर Fiverr पर जाके देखते हैं कि रिज्यूमे की क्या डिमांड है। मैंने यहाँ पर रिज्यूमे लिखा तो जो लोग अपनी स्किल्स यहाँ पर बेच रहे हैं उनके अकाउंट यहाँ पर शो होने लगे। इनको गिग्स कहा जाता है, अकाउंट नहीं कहा जाता, सॉरी गिग्स कहा जाता है। Fiverr में गिग्स की सूरत में काम हो जाता होता है। इंशाल्लाह कल इस पर डिस्कशन करेंगे। अभी मैं बता रही हूँ कि देखिए पच्चीस हजार छह सौ छह लोग यहाँ पर canva के ऊपर, सॉरी रिज्यूमे के ऊपर सर्विसेज दे रहे हैं, वो अपनी स्किल्स को बेच रहे हैं। अब ये देखिए जो पहला बंदा वो क्या क्या कह रहा है, I will provide professional resume writing services, और वो पैसे कितने चार्ज कर रहा है, बीस हजार। बीस हजार वो सिर्फ एक रिज्यूमे बनाने का बीस हजार चार्ज कर रहा है Fiverr पर, ठीक है। ये freelancing है। आप अपनी कोई स्किल सीखें, जरूरी नहीं है कि आप लोगों ने रिज्यूमे करना है या जो स्किल मैं कह रही हूँ आप लोगों ने वही सीखनी है। आप लोग अपनी मर्जी की स्किल सीखें और उसके ऊपर एक्सपर्ट बने। आप लोग अब ये सारी स्किल्स हैं, इतनी सारी स्किल हैं, बल्कि इसके अलावा भी बहुत ज्यादा स्किल्स हैं जो कि यहाँ पर नहीं लिखी हुई, जो हमारा स्पॉटलाइट है उसके अंदर नहीं लिखी हुई कितनी सारी स्किल्स, वो आप सर्च करके यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। अगर वो, यानी वो स्किल्स यहाँ पर नहीं लिखी हुई और आप लोग स्किल बहुत ज्यादा सीख रहे हैं, आप किसी एक स्किल को या कोई, मैं कहूंगी कोई सात स्किल, ग्राफिक डिजाइनिंग की कोई सात स्किल्स के ऊपर अपनी प्रैक्टिस बहुत ज्यादा करें, बहुत प्रैक्टिस करें, इतनी प्रैक्टिस करें कि आप उसमें परफेक्ट बन जाएं। वो सात जो परफेक्ट आपकी स्किल्स हैं उनकी सर्विसेज आप Fiverr पर दें, आप अपवर्क पर दें और फ्रीलांसर्स पर दें। उसके अलावा आप फेसबुक, ट्विटर, Instagram, टिकटॉक और जितने भी सोशल मीडिया के अकाउंट्स आप यूज करते हैं उन सब पर आप अपने आप को ब्रांडिंग करें, मतलब अपना नाम बनाएं कि भाई हम लोग ग्राफिक डिजाइनर बैठे हैं और हम लोग ये सर्विसेज देते हैं।
तो ये सब कुछ क्या है? ये सब कुछ आपकी freelancing है और canva हमें बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी दे रहा है बहुत ही सस्ते में, ठीक है? ग्राफिक डिजाइनर्स के लिए बेस्ट प्लेटफॉर्म है जो जो कि उनको फ्री में, जाहिर है फ्री में मिल रहा है, तो ये मैं एक सस्ता ही सस्ता ही चीज कहूंगी, क्योंकि ये देखिए बहुत एक बहुत अच्छी फील्ड है ये ग्राफिक डिजाइनिंग में canva ने एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया हुआ है। canva पर आप हर चीज बना सकते हैं और जो काम आप एडोब इलस्ट्रेटर या फोटोशॉप में घंटों में बना सकते हैं वो काम आप यहाँ पर दस मिनट में बना सकते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हम लोग रिज्यूमे बनाते हैं, अगर हम उसको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में बनाएं तो उसमें भी घंटा लग जाता है। आप लोग उसका डिजाइन बनाएंगे, आप लोग उसके अंदर यानी पुट करेंगे सारा डाटा। यहाँ पर एक बना बनाया आपके पास टेम्पलेट है, आपने जस्ट उसको एडिट करना है, उसमें सिर्फ अपनी इंफॉर्मेशन पुट करनी है, जस्ट इतना सिंपल, ठीक है। बट इतना सिंपल भी ना समझे canva को यूज करना, canva को यूज करने का भी एक तरीका है प्रॉपर, ठीक है। तो पहली बात तो ये कि आपको कोई स्किल आनी चाहिए, फिर दूसरी बात ये कि आप लोग उसको बेचें Fiverr पर। जैसे कि देखें एक बंदा यहाँ पर बीस हजार रुपया सिर्फ एक रिज्यूमे बनाने का ले रहा है, जो रिज्यूमे हम लोग यहाँ पे canva में दो मिनट में, मैं तो दो मिनट में एडिट कर लूंगी, जब आप भी परफेक्ट बनेंगे तब आप लोग भी दो मिनट में इसको एडिट कर लेंगे। जस्ट आप लोगों ने इन्फॉर्मेशन ही करनी है ना, दो मिनट चले ठीक है, मैंने दो मिनट जल्दी में कह दिया, दस मिनट ले लें, दस मिनट में बना लेंगे। तो ये चीज canva ग्राफिक डिजाइनिंग के लिए है और freelancing के ये प्लेटफॉर्म्स हैं, ठीक है। इंशाल्लाह कल हम लोग हमारा Fiverr के बारे में इंट्रोडक्शन सारा पढ़ेंगे। canva के बारे में मेरे ख्याल से आप लोगों को आइडिया हो गया। किसी का canva से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो वो पूछे, मैं रिकॉर्डिंग एक सेकंड स्टॉप कर लूं।